हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart engineer पर।
मेरा नाम है राधे, मैं आज surveying सब्जेक्ट से रिलेटेड compass survey के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में रहे Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए, कैसे आने वाले सारे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स, अगर आप इंजीनियरिंग फील्ड से और भी अपडेट लेना चाहते हो तो आप हमारे Instagram पेज के साथ ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर नीचे मेंशन किया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं बता दूं कि जो मेरा प्रीवियस वीडियो गया था, जी हाँ, सर्वेयर कंपास के ऊपर, तो मैंने एक छोटा सा आपसे क्वेश्चन पूछा था जिसका आंसर मुझे किसी ने नहीं दिया। तो कोई नहीं फ्रेंड्स, मैं आपको समझा देता हूँ क्वेश्चन हमारा कौन सा था। जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने पूछा था कि फ्रेंड्स जो हमारा यहाँ पर ईस्ट आना चाहिए उसकी जगह पर वेस्ट क्यों आता है, और फ्रेंड्स जहाँ पर हमारा वेस्ट आना चाहिए वहाँ पर ईस्ट क्यों आता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको समझा दूं कि इसका कुछ कारण छोटा सा ही है, ज्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पर फ्रेंड्स हम क्या काम करते हैं कि जब भी हम सर्वेयर कंपास लेते हैं, जी हाँ, और उसका यूज हम करते हैं क्लॉकवाइज। जी हाँ, कोई भी कोई भी कंपास हो हम उसका यूज करते हैं क्लॉकवाइज। और फ्रेंड्स इसमें जब जो हमारे सर्वेयर कंपास है उसके अंदर हम जब रीडिंग स्टडी करते हैं तो किस तरह से पढ़ते हैं फ्रेंड्स, मैं आपको नीचे बताया था बेरिंग करके कि नॉर्थ थर्टी डिग्री ईस्ट। जी हाँ फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैं आपको और एक चीज बताऊं कि फ्रेंड्स जब हम मान लेते हैं कि हमारी जो चुंबकीय सुई है यानी मैग्नेटिक नीडल है, वह हमारी यहाँ पर उसके ही सामने यहाँ पर क्या है हमारा आई वेना, और उसके ही सामने यहाँ पर क्या है ऑब्जेक्ट वेना। जी हाँ, कुछ इस तरह से है। तो फ्रेंड्स वही मैंने यहाँ पर ड्राइंग बनाई है, हमारा मैग्नेटिक नीडल है। और फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कहा है कि 30 डिग्री हमें नॉर्थ 30 डिग्री ईस्ट जाना है। तो फ्रेंड्स मैंने क्या काम किया कि कंपास को क्लॉकवाइज रोटेट कर दिया। जी हाँ, फिर रोटेट करने के बाद हमारा आई वेना इधर आ गया और ऑब्जेक्ट वेना हमारा यहाँ पर आ गया। तो फ्रेंड्स अब इधर मैं किस तरह से रीडिंग लूंगा, मैं ऐसा नहीं देखूंगा कि मेरा यहाँ पर मैं वेस्ट की तरफ जा रहा हूं फ्रेंड्स, बल्कि मैंने रोटेट किया क्लॉकवाइज और हमारी जो मैग्नेटिक नीडल रहेगी उसके ही सापेक्ष हम यहाँ पर रीडिंग देखेंगे। तो फ्रेंड्स किस तरह से कि नॉर्थ यहाँ पर जो भी हमारा है वह थर्टी डिग्री गया है किसकी, मैग्नेटिक नीडल यानी नॉर्थ के सापेक्ष में। तो ऐसा कह सकते हैं कि नॉर्थ थर्टी डिग्री ईस्ट, जी हाँ, हमारी इसी साइड रीडिंग रहेगी। तो कुछ इस तरह से हम रीडिंग मेजरमेंट करते हैं और इसीलिए यहाँ पर ईस्ट की जगह पर वेस्ट और वेस्ट की जगह पर ईस्ट रखा जाता है। तो I think आपको समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं फ्रेंड्स आज की टॉपिक पर। जी हाँ, हमारा मैंने समझाया था सर्वेयर कंपास। अगर आप हमारे इस वीडियो पर नए हो तो जाइए जाकर के उस वीडियो को देखिए, आपको अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा कि सर्वेयर कंपास क्या होता है, किस तरह से उसके यूजेस हैं। जी हाँ, चलिए फ्रेंड्स आगे चलते हैं। ये हमारा, जी हाँ, आज का मेन टॉपिक हमारा जो है क्या है फ्रेंड्स, तो temporary adjustment of a prismatic compass. तो यहाँ पर फ्रेंड्स आज हम सीखेंगे कि किस तरह से हम अपने जो भी हमारे prismatic compass है उसके हम टेम्पररी एडजस्टमेंट यानी जो भी हमारा prismatic compass है यानी सर्वेयर के समय जिस जिससे हम सर्वे करते हैं तो उसका हम पूरा एडजस्टमेंट किस तरह से करते हैं वो आज हम सीखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कहता है कि temporary adjustments are those adjustments which have to be made at every set up of of the instrument. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या कहता है कि जो भी हमारा रहता है टेम्पररी एडजस्टमेंट्स Made at every set up of the instrument. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर कह रहा है कि जो भी हमारे एवरी इंस्ट्रूमेंट्स है उनका सेटअप करना ही, यानी उनकी प्रक्रिया, सेटअप करने की एक प्रक्रिया। तो फ्रेंड्स आगे चलते हैं, आगे क्या कहता है इसके अंदर कि दे कंप्राइज द फॉलोइंग. यहाँ पर कंप्राइज का मतलब होता है फ्रेंड्स समावेश। जी हाँ, इसके अंदर कुछ भागों का समावेश होता है। पहला भाग आता है फ्रेंड्स हमारा यहाँ पर सेंटरिंग, दूसरा आता है हमारा लेवलिंग और तीसरा हमारा आता है यहाँ पर फोकसिंग द प्रिज्म. जी हाँ फ्रेंड्स, तो आइए फ्रेंड्स मैं इसको क्या काम करता हूँ, थ्योरी तो मैं आपके लिए रखूंगा ही, इसके लिंक मैं बाद में प्रोवाइड कर दूंगा जब हमारा COMPASS SURVEY खत्म होगा। और फ्रेंड्स अभी इसको क्या काम करते हैं, ड्राइंग के माध्यम से समझते हैं। जी हाँ, जितना विजुअलाइजेशन से समझेंगे उतना ही हमारे लिए ईजी रहेगा। तो फ्रेंड्स पहला मैंने बात किया सेंटरिंग। जी हाँ, सेंटरिंग के लिए हम क्या काम करेंगे फ्रेंड्स कि हमारा जो है ट्राइपॉड रहेगा, जी हाँ, पूरा सेटअप जो हमारा नीचे वाला भाग है, ये तो हमारा प्रिज्म है यहाँ से इतना ऊपर वाला। तो फ्रेंड्स जो भी हमारा नीचे वाला भाग है हमारा है ट्राइपॉड, उसको कहते हैं पूरे भाग को ये ट्राइपॉड। और फ्रेंड्स पहले हम क्या काम करेंगे कि सारे इंस्ट्रूमेंट को लेकर के आ जाएंगे। इसके अंदर इंस्ट्रूमेंट कौन कौन सा चाहिए फ्रेंड्स, तो पहला हमारा यहाँ पर क्या चाहिए फ्रेंड्स, पेग, और दूसरा हमारा हो जाएगा प्लम्बअप, तीसरा हो जाएगा हमारा ट्राइपॉड, इसके बाद चौथा हमारा हो जाएगा हेमर। जी हाँ फ्रेंड्स, हेमर भी चाहिए, मैंने हेमर यहाँ पर बनाया नहीं है क्योंकि उसका यूज हो जाता है जनरली तौर पर। पेग जब मारते हैं यानी पेग को जब गाड़ते हैं जमीन के अंदर ठोकते हैं तो तब उसका यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स अब इसके बाद आता है हमारा एक कंपास। जी हाँ, ये कंपास कौन सा है फ्रेंड्स, हमारा prismatic compass है। जी हाँ, तो फ्रेंड्स अब आगे हम बात करते हैं किस तरह से इसका सेटअप किया जाता है। तो फ्रेंड्स हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या काम करेंगे कि पेग जो रहेगा कहीं पर भी जहां पर हमारा दिया हो डाटा के हिसाब से कि हमारा कौन सा स्टेशन कहां पर है, उसके हिसाब से हमारा जो मेन स्टेशन रहेगा वहां पर हम पेग मार देंगे। जी हाँ, वहां पर पेग मार करके वो स्टेशन फिक्स कर देंगे। और उसके बाद स्टेशन फिक्स करने के बाद क्या काम करेंगे फ्रेंड्स कि ट्राइपॉड लेग को हम खोल देंगे। जी हाँ, ट्राइपॉड लेग में यहाँ पर स्क्रू लगे रहते हैं, तीनों में तीन लेग रहते हैं। जी हाँ, इसके तो इसमें स्क्रू रहते हैं, इसको खोल देंगे। और ट्राइपॉड को अच्छी तरह से खोलने के बाद एक, एक लेवल अच्छी तरह से निश्चित करेंगे कि जो हमारा ट्राइपॉड के ऊपर काम करने वाला है, यानी मशीन के ऊपर जो भी हमारे प्रिज्म के ऊपर काम करने वाला है, उसकी आई हाइट तक लेकर के जाएंगे। जी हाँ, ये सबसे बड़ा मैटर करता है कि कोई भी सामने वाला किस तरह से काम करता हो और जो भी हमारे हेल्पर रहते हैं या फिर जो भी हमारे कारीगर रहते हैं उसके हिसाब से मैं कहूँ तो वह कभी-कभी ज़्यादा खोल देते हैं, जिससे सेटअप हो जाने के बाद बहुत दिक्कत होता है। तो फ्रेंड्स हमें ये बात याद रखना है कि जब भी हम यूज में लें तो हमारे जितने भी वहाँ के हैं सर्वेयर, उनके हिसाब से उनकी आई हाइट वहाँ तक पहुँच पाए, वो आसानी पूर्वक सर्वे कर पाए, तो इस हिसाब से ट्राइपॉड खोल देना है। ट्राइपॉड खोलने के बाद फ्रेंड्स का काम करेंगे कि जो हमारा प्रिज्म रहेगा उसको हम नीचे यहाँ पर हमारा दिया रहता है सॉकेट, उसके साथ हम घुमा करके टाइट कर देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा प्रिज्म टाइट हो गया। अब फ्रेंड्स हमें क्या काम करना है सेंटरिंग करने के लिए। जी हाँ, सेंटरिंग करने के लिए मैं दो चीजों का यूज कर सकता हूँ, तो हमारे स्टोन का, जी हाँ छोटा सा पत्थर, या फिर मैं यूज करूंगा जनरली तौर पर प्लम्बअप का। जी हाँ, प्लम्बअप का यूज करने का क्या रहेगा फ्रेंड्स कि प्लम्बअप को हमें यहाँ पर, जी हाँ, ट्राइपॉड के नीचे यानी जो भी उसका नीचे रहेगा सेंटरिंग भाग, जैसे कि मान लेते हैं हमारा कुछ इस तरह से ट्राइपॉड है। तो फ्रेंड्स मैं इसके नीचे मतलब ऐसा कहूँ तो इसके यहाँ पर नीचे के भाग से मैं प्लम्बअप नीचे गिराऊंगा। जी हाँ, कुछ इस तरह से मैंने प्लम्बअप नीचे गिरा है। तो फ्रेंड्स मैं नीचे गिराऊंगा और ये हमारे पैक के ऊपर ही आना चाहिए। तो इस तरह से मैं कहूंगा, जब इसके ऊपर आ जाएगा तो मैं कहूंगा कि मेरा सेंटरिंग पूरा हो गया। तो फ्रेंड्स दूसरा हमारा क्या आएगा, दूसरा हमारा भाग था लेवलिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, लेवलिंग के लिए क्या काम करते हैं कि जो हमारा प्रिज्म रहता है, जी हाँ, ये हमारा नीचे वाला सॉकेट जो रहता है वो मूवेबल रहता है। जी हाँ, आप चाहो तो किसी भी तरह से उसको मूवेबल कर सकते हो। तो फ्रेंड्स हमें क्या देखना रहेगा कि हमारा जो ये prismatic compass है, जी हाँ, जो हमने ऊपर सेटअप करके रखा है, तो वो फ्रेंड्स अच्छी तरह से बराबर से एक लेवल में आ जाए। मतलब फ्रेंड्स अगर उसके ऊपर या बॉल पेन भी मैं रखूं तो वह स्थिर रहे, इस तरह से कुछ हमें इसका लेवलिंग करना रहेगा। तो फ्रेंड्स इससे क्या होगा कि जो भी हमारी मैग्नेटिक नीडल रहेगी वो हमारी फ्रीली हो जाएगी, जिससे आसानी से घूम पाएगी। जी हाँ, जो नॉर्थ डायरेक्शन रहेगा वहां पर जाकर के रुकेगी और हमारा जो बॉक्स रहेगा, ब्रास बॉक्स दिया रहता है जो, वह आसानी पूर्वक मैं कहूँ तो सर्कुलर बॉक्स जो मेरा प्रोवाइड किया है वह इजीली वे से घूम सकेगा। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से इसका हम लेवलिंग भी कर लेते हैं। और फोकसिंग की बात करूं तो फ्रेंड्स हम फोकसिंग के लिए क्या काम करेंगे कि एक रेंजिंग रोड लेंगे और उसको कहीं पर भी, जी हाँ, या फिर मैं कहूँ कि जो अगर मैं स्टेशन वाइज काम कर रहा हूं तो मेरा पहला स्टेशन तो खत्म हो गया। सपोज दैट मैं आपको रफली समझा दूं, जी हाँ, मैं आपको रफली समझा दूं। मान लेते हैं फ्रेंड्स हमारा यह पहला स्टेशन यहाँ पर हमारा खत्म हो गया, मतलब हमने पहले स्टेशन पे ट्राइपॉड लगा दिया। जी हाँ, ये हमने ट्राइपॉड लगा दिया और यहाँ पर इसके ऊपर मैंने प्रिज्म भी सेटअप कर दिया, मतलब पूरा हमारा prismatic compass अच्छी तरह से मैंने फिक्स कर दिया। तो फ्रेंड्स अब मैं क्या काम करूंगा कि जैसे मेरा जहां पर दिया वो दूसरा स्टेशन, जी हाँ, यहाँ पर मेरा दूसरा स्टेशन दिया है, जी हाँ, यहाँ पर मुझे दूसरा स्टेशन दिया है पॉइंट, जैसे कि हमारा बिल्डिंग है कोई। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं क्या काम करूंगा कि कोई एक, जी हाँ, जो एक, एक मेरा रहेगा लीडर के साथ जो रहेगा फॉलोअर, उसको मैं यहाँ पर रेंजिंग रोड लेकर के खड़ा कर दूंगा और मैं यहाँ से इसको रेंज करूंगा। जी हाँ, ये मैंने उल्टा बना दिया, कुछ इस तरह से मैं यहाँ पर खड़ा कर दूंगा और इसको मैं यहाँ पर रेंज करूंगा। जी हाँ, इसकी मदद से, और मैं फ्रेंड्स इसकी मदद से नॉर्थ के सापेक्ष में इसकी रीडिंग ले लूंगा। किसकी मदद से? तो यहाँ पर जो हमारा प्रिज्म रहेगा उसके अंदर जब मैं देखूंगा तो मुझे रीडिंग आसान। फ्रेंड्स हमारा कुछ इस तरह से प्रोसेसिंग होता है, सेंटरिंग का, फोकसिंग का और इसके बाद लेवलिंग का। जी हाँ, मैं उल्टा बोल दिया, सेंटरिंग का, लेवलिंग का और फोकसिंग का। तो फ्रेंड्स इस तरह से जिस तरह से मैंने बताया, आप यूज करें उस थियरी को तो सेंटरिंग और इसके बाद लेवलिंग और फोकसिंग द प्रिज्म आसानी पूर्वक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा आप लाइक के माध्यम से जरूर बताइएगा और साथ ही साथ कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपने देखा, इसके लिए thank you so much for watching my video. तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and good bye.